हलो दोस्तों मैं C.A. मीना वर्मा और इस वीडियो में हम पेपर बोर्ट की के स्टाडी कर रहे हैं इस ब्रैंड ने अपनी पहचांग प्रोडक्ट सेल करके नहीं बकि एमोशन्स और मेमरीज सेल करके बनाई बट्टे में साबून की हुश्वू और वो पतंग लूटने के लिए दोड़ना एके बारिश की बूंद आके मूँ में गिरे टगा पाई पैसे और धेले थे छोटी उमर बड़े फैस ले थे बच्पन की यादों को फिर से वहाओ बड़ी चटपटी है ये फिर से पिलाओ पेपर बोट ड्रिंक्स और मेमरीज एमोशनल है ना ये ब्रैंड आपको आपके मेमरीज को रीफ्रेश कर देता हूँ पेपर बोट की शुरुआत नीरज ककर सुहास मिश्रा, नीरज बियानी और जेम्स नुटाली जो यूएस में पाकेचिंग इंडास्ट्री के प्रोफेशनल थे इन्होंने हेक्टर बिवरिज़ नाम सिखी 2012 में नूतल के पेरेंस इंडिया कुने आए नूतल आंपना खरीदना चाहते थे जो अकसर उनके पेरेंस सुहास मिश्रा अपने घर से लाते थे आंपना जब गर्मियों में लू चलती है उस समय पीना सेहद के लिए बहुत अच्छा होता है पर उस समय नूतल को स्ट्रीट पेंडर के लावा एक भी हाईजिनिक आप्शन नहीं मिला उनके इस अंसैडिसफाइड वॉंट ने इंडिया के ट्रेडिशनल ड्रिंक को हाईजिनिकली पाकेज में सेल करने का आईडिया आया और अगस 2013 में हेक्टर बेबरजस नाम से पेपर बोट का फाउंडेशन किया गया उनकी टैग लाइन से समझ आता है कि यह क्या करते हैं उनकी टैग लाइन है ड्रिंट आड मेमरीज अब बात करते हैं कि कैसे पेपर बोट ने इंडिया में इतनी जल्दी अपने आप को स्केल अप कर दिया इंडिया मार्केट में अब लोग बहुत ज़्यादा इंडिया की फूट जूस की मार्केट को डिरेक्ट इंपक्त किया था फूट जूसर्ज बेवरेज़ मार्केट का 30% शेर इंजॉइ परते हैं और यह इंडिया में फास्टेस्ट ग्रोइं सेग्मेंट है बीस हजार थीस तक यह माना जा रहा है कि यह मार्केट 17.1% की कपाउंड एन्वल ग्रोथ रेज से बढ़ता जाएगा पर दूसरी तरफ यह मार्केट हाइली कॉम्पटेटिव भी है जहां डाबर ने इस मार्केट का 55% शेर कैप्चर किया हुआ है और इसे लिए पेपर बोट को अपनी पोजीशन को अपनी कॉम्पटेटर के कंपारिजन में अलग बनाने की ज़र्वर थी और इसे लिए पेपर बोट ने फ्रूट जूस के न सिर्फ फंक्शनल पेनेफिट्स जैसे की गुट है लो शुगर पर फोकस किया बलकि इमोशनल पेनेफिट्स पर भी फोकस करना शुरू कर दिया हुआ और पेपर बोट ने इसी इमोशनल बेनेफिट्स को प्रायोरिटी वना दिया और इसी स्ट्रेटेजी के थूँ पेपर बोट कंपनी ने अपने प्रूट के अंदर डिफ्रेंसियेशन के फैक्टर्स को अड़ कर दिया इमोशनल अपील को क्रियेट करने के लिए कंपनी नेस्टॉलजिया को चूस कर रही है ये कंपनी की टैग लाइन मतलब ड्रिंग एंड मैमरीज से भी नजर आता है कंपनी इंडिया के एथिनिक ड्रिंग को सेल खेने के लिए उन्होंने ब्रांडिंग के थूँ ये शो किया मेकिंग पीपल टेस्ट मैमरीज उनके प्रोडक्ट एथिनिक फ्लेवर के हैं ये उनके पाकेजिंग से भी समझ आता है ये अपने प्रोडक्ट की टेस्ट, पाकेजिंग, ब्रांडिंग, आडविटीजमेंग के थूँ ओडियन से बहुत ही स्मार्टली कनेक्ट कर रही है इन सबके तुरू कंजियूमर को निस्टॉल्टिया फील करानी के पोशिश की जा रही है और साथ में ही उनको हर सिर्वे, टेस्ट और गुड हेल्प का प्रोड़िस भी किया जा रहा है आएए अब समझते हैं पेपर बोड कंपनी के फोर पीस के बारे में सबसे पहले समझते हैं पेपर बोड का 1st ही मतलब प्रोड़िस जिसमें आता है ब्रैंडिंग और की बात करते हैं शुरू में पेपर बोड कंपनी ने सिर्फ दो में आम्रस और जल्जीरा यह ऐसे ट्रिंग्स हैं जिसे बचपिल में आपने जरूर पिया होगा और अगर किसी का बच्पन उनी सु साट में बीता है तो उन्हें याद होगा कि कैसे ये ड्रिंक उन्हें आनंद देता था बाद में इस कंपनी ने एथिनेग ड्रिंक की काटेगरी में चौदा ने वेडियंग्स इंटरेड्यूज किये इस कंपनी ने अपने प्रोड़क्त के पोर्फोलियो में मिल्क बेस्ट बेबरज़ भी बना कर सेल करने शुरू कर दिये और रिसेंटली उन्होंने ट्रडिशनल इंगियन स्वीट चिक्के भी सेल करना शुरू कर दिया कंपनी का हमीशा ये एंग रहा है कि कंपनी अपने प्रोड़क्त को बिना किसी प्रजरवेटिव को एड किये बगयार मांकेट में को सेल कर सकते हैं मतलब जैसे हमारी माह हमारा धान रखती है पर हमारी स्वाद और सेहत का दोनों का ख्याल रखती है बिल्कुल वैसे ही ये कंपनी हमारी स्वार पर हमाई सेहर दोनों का ख्याल रहना जाता है ये कंपनी अपने प्रोड़क्त को तीर काटेगरी में सेल करती है फ्रूट बेस ब्रिंग जिसमें आमपना, जलजीरा, आमरस, काला फट्टा ये सब आते हैं मिल्क बेस ब्रिंग जिसमें बटर मिल्क, बदाम मिल्क, खंडाई, टीर ये सब आते हैं और अधर प्रोड़क्त जिसमें चिक्की, आम पापड, कोकोनेट वॉटर, पनाकम, सर्बते खास और जिंजिन लेमन टी आते हैं अब इसके बाद बात करते हैं पेपर बोड के प्रोड़क्त की पाकेजिंग के बारे में उन्होंने अपने प्रोड़क्त की पाकेजिंग नास्पती के शेप में एक फ्लेक्सिबल पाउच जिसे डॉई पैट कहा जाता है इसमें की जो company के product को अपने competitor के comparison में एक unique identity देता है ये packaging layers में होती है जिसमें paper, foil और HSL मतलब heat seal lacquers में होती है large quantity के लिए जैसे कि 1 liter के लिए tetra prism pack यूज होता है clever, humorous, unusual और appealing तरीके से इसके pouch के नीचे एक one liner भी add किया जाता है जो consumer को एक personal touch देने के लिए काफी होता है इस line को पढ़कर आपको लगेगा कि ये brand आपसे खुद बात करने के कोशिश कर रहा है इसने इस one liner के थूँ इंडिया में अपने आपको बहुत famous कर दिया और financial year 2018 में company ने 71% की growth achieved की अब बात करते हैं 4P में से next P की जिसे place कहा जाता है place के अंदर market, channel और distribution ये सारी चीज़े आती है paper boat has no question asked to return policy मतलब अगर कोई भी retailer अपने product को return कराना चाते है तो company बहुत असानी से उसे return कर देती है company की return policy बहुत अची है company हमीशा ये ensure कर दी है कि उसके retailer हमीशा fresh product का stock बना कर रखे और company अकसर retailer को जो भी product return करते हैं उसका full amount refund कर देती है बजाए इसके कि दूसरे competitor जो भी product return होता है उसका amount का कुछ percent ही refund करते है और इसी reason से company हमीशा अपने distribution channel में जो भी उसके partners है और other लोग जैसे की retailer, distributor जो भी लोग हैं जो उसके distribution channel से company के साथ जुड़े हुए हैं वे सारे लोग इसी company को priority देते हैं अपने product के return के refund में कमपनी जो इंशॉरेंस देती है उसने company के product जैसे आमपना, आमर्स, गोलगपा जैसे पेवरेज़ को और भी अट्राक्टिव बना दिया है तो इसी तरह अगर आप अपने product की sale बढ़ाना चाहते हैं तो आपको भी अपने organization के distribution channel है उसके अंदर जितने भी retailer, distributor और जितने भी partners या जितने भी लोग इस distribution channel के अंदर आपके organization से जुड़े हुए हैं आपको हमीशा उनको खुश रखना चाहिए अगर retailer, distributor और जितने भी लोग हैं ये सब आपके organization से खुश रहेंगे तो वो हमीशा आपके product को priority देंगे हमीशा आपके product को दूसरों को recommend करेंगे 4P का next P है pricing जिसके अंदर discount, credit policies और offers आते हैं Paperboard differential pricing model follow करता है, वे same product को different places में different prices में sell कर रहे हैं और इसे लिए वे हर तरह के segment को cater करने में सफल रहे हैं अभी वे 250 ml pack के drink को 30 रुपे में sell कर रहे हैं और एक लीटर के pack के drink को 80 रुपे से 100 रुपे के बीच में sell कर रहे हैं E-commerce platform जैसे की Amazon में अगर आप एक साथ 6 packages को purchase करते हैं तो वो आपको discount में मिल जाएंगे जबकि अगर आप D-mart या फिर Reliance Mart जैसे stores में जाते हैं तो वहाँ पे आपको individual product में भी discount मिल जाता है Company ने अपने product के pricing या तो अपने डाबर जैसे competitor के बराबर रखा है या तो उनसे कम pricing रखा है Indian market को penetrate करने के लिए company ने 250 ml के simple packaging की है ये small packages affordable भी होते हैं जिसके वज़े से consumer company के अलग-अलग flavors को try कर सकता है जिससे consumer company के flavors को समच सकता है 4P का next P है proportion जिसके अंदर advertisement और publicity आती है Paperboard की social media में digital marketing campaign के through strong presence है जैसे कि हमने शुरुआद में ही आपको बताया हूँ कि complete product नहीं बलकि memory cycle ये emotion cycle नहीं है और उन्हों ही ऐसा consumer को दिखाया भी है कोई सोया था कोई बैठा था कोई लेटा था कोई खड़ा था जगह कम थी पर ट्रेन का दिल बहुत बढ़ा था आप उनके social media platform को देख सकते हैं कि वे कितने colorful और कितने color captions यूज करते हैं Paperboard के TV advertisement campaign में simple और powerful advertisement के series चामल थी जो बच्चपन के पुरानी यादों के brand idea को शो करती है अपने advertisement में और तड़का लगानी के लिए company में आरके नरायन के iconic Malgoody Days के music को उन्होंने अपने advertisement में डाला है इसके अलावा brand उन चीजों पर भी बात करता है जो exclusively बच्चों के लिए हैं TV advertisement के अलावा बच्पन की यादों और पुरानी यादों का जश्न बनाते हुए कई सारी short films भी release की गई इन short films का aim हम सब के अंदर जो बच्चा चुपा है उस बच्चे को बाहर लाना था इसके बाद कंपनी ने एक और camping चलाया जहां पर अगर बच्चे पेपर के बोट बना कर उसकी फोटो क्लिक करके सोशल मीडिया में टाल कर कंपनी को टाग करते हैं तो कंपनी उस बच्चे के नाम पर 20 रुपे एंजियो परिवार को डोनेट किया करता है इस कैम्पेइन के थू कंपनी ने दो तीर से एक निशाने मारे थे पहला इंस्पाइब दो पीपल विद अ मिशिन लोगों को एक नेक काम से जोड़ा और दूसरा जब लोग सोशल मीडिया सोशल प्लाटफॉर्म में कंपनी को टाग कर रहे थे तो कंपनी को फ्री में फब जैसे की कंपनी ने बुक पप्लिशिंग के साथ भी वेंचर किया और जंगल बुक पो रीप्रिंट करवाया इस कंपनी का क्यांड़ नेचर ओपन आप ट्रस्टिंग नेचर या कहा जाए हार टू हार्ट टौक करने का तरीका एक मुख्य कारण था कि लोग इस ब्रैंड से पर्सनली कनेक्ट हो गए थे अब ये कंपनी बहुत ही इंप्रस्टिंग और डिफरेंट बन चुकी थी पर कंपनी के शुरुआद एक निश्य मार्केट से हुई थी जो किसी भी ऑर्गनाइजेशन के शुरुआतरी एंट्रे स्ट्रेजी के लिए तो ठीक है पर अगर कोई ब्रैंड किसी लार्ज मार्केट को क्याप्चर करना चाता है तो वो लंबे समय तक किसी एक स्पेसिफिक निश्य मार्केट में तिककर नहीं रह सकता और इसलिए आपने देखा होगा कि पेपर बोर्ट कंपनी भी धीरे-धीरे अपने प्रोड़क्ट के पोर्फोलियो को ए इसे तक भी पहुँच गया है इन देशों में कंपनी के मिजॉरिटी ऑफ इंडियन ओरिजिन के हैं कंपनी के इमोशनल डिफ्रेंसियेशन की वजह से ये कंपनी आज भी मार्केट में टिका हुआ है और प्रोड कर रहा है आई होप आप लोगों को ये के स्टेडी पसंद ये हुब गी, thank you so much